हेलो नमस्कार सभी साथियों, आप सभी का स्टार परिवार में स्वागत है। इसमें हम देखेंगे जो कक्षा नौवीं class 9th की है, जो science की बुक है, इसमें हमारा जो पहला चैप्टर है, चैप्टर अध्याय का नाम है हमारे आसपास के पदार्थ। इसको हम अच्छी तरह से समझेंगे और जो इसके क्वेश्चन हैं उनके हम आंसर भी इसमें देखेंगे। चलिए तो हम समझने का पूरा प्रयास करना है आपको, और आपको क्या करना है, अपनी प्रैक्टिस और तेज कर देना है ताकि आपके जो एग्जाम में नंबर है बिल्कुल सौ प्रतिशत अंक आने की पूरी संभावना हो सके। आपको कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। आपको क्या करना है, कठिन से कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। देखते हैं तो हम सबसे पहले देखिए यहाँ अध्याय की जो समीक्षा है, इसमें हम जो कुछ परिभाषाएं हैं वो हम देखते देखते जाएंगे और आपको हम समझाते जाएंगे। देखिए यहाँ पर पदार्थ क्या कहते हैं, पदार्थ किन्हें कहते हैं। पदार्थ वो हैं जो जितनी चीज़ें हैं, जो जितनी वस्तुएं हैं, जिन कणों से, जिन सामग्री से, जिन चीज़ों से मिलकर बनी होती हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, science की भाषा में पदार्थ नाम देते हैं। जैसे हमारे पास क्या है, एक पेन है। अब जो पेन है वो उसका निर्माण किन किन कणों से हुआ है, किन वस्तुओं से हुआ है, उन्हें हम पदार्थ बोलते हैं। आपके पास जैसे बुक है, पुस्तक है, वह किस कणों से मिलकर बनी है, वह जिस कणों से मिलकर बनी होती है उसे विज्ञान की भाषा में, science की भाषा में क्या कहा जाता है, पदार्थ कहा जाता है। तो आप समझ गए होंगे, आपके पास जितनी भी वस्तुएं हैं, चाहे वो बैग हो, जूते हों, बुक हो, कपड़े हों, जितनी भी सामग्री बनी है वह जिन कणों से मिलकर बनी होती है, विज्ञान की भाषा में उसे क्या कहा जाता है, पदार्थ कहा जाता है। तो परिभाषा में हम क्या लिखेंगे, देखिए संसार की जो सभी वस्तुएं हैं जिस सामग्री से मिलकर बनी होती हैं उसे पदार्थ कहते हैं। अब आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा कि पदार्थ किसे कहते हैं। अगला जो हमारा पॉइंट है, अगला पॉइंट क्या है, देखिए अगला पॉइंट हमें बताना है, वे वस्तुएं जिनका द्रव्यमान होता है। द्रव्यमान मतलब होता है वजन, जिनमें वजन होता है कि कौन सी वस्तु कितनी भारी है, कितने वजन की है, और जो स्थान घेरती है, क्या घेरती है, स्थान मतलब आयतन, एरिया, उसे हम क्या कहते हैं, पदार्थ कहलाता है। एक इस प्रकार से भी परिभाषा बन जाएगी। जैसे कोई भी पदार्थ है उसमें क्या होता है, वजन होता है। वजन मतलब भारी, कोई जिस चीज़ में वजन हो, द्रव्यमान होता है, और वह क्या घेरे, आयतन घेरे, उसे भी क्या कहा जाता है, पदार्थ कहा जाता है।
अगला हम देखिए यहाँ से प्राचीन भारत के दार्शनिकों ने पदार्थ को पंच तत्व, मतलब यह पदार्थ है वायु, अग्नि, पृथ्वी, अग्नि, जल और आकाश से बना बताया है। और पदार्थ को इन्हीं पाँच जो तत्व है उनमें क्या किया गया है, वर्गीकृत किया गया है। अब हम इसके जो देख लेते हैं कौन सी है यहाँ। और अगला है सभी पदार्थ है जो किससे छोटे छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं, बने होते हैं। जैसे पेन है, अब एक ही चीज तो है नहीं, उसमें छोटे छोटे प्लास्टिक के उसमें कण हैं, उन कणों को क्या किया गया है, जोड़ दिया गया है, तो किसका निर्माण हुआ है, पेन का निर्माण हुआ है। अब देखना है पदार्थ के कण कैसे होती हैं, अत्यंत छोटे होते हैं, वही हम बता रहे हैं आपको। और पदार्थ के कणों के बीच क्या होता है, रिक्त स्थान होता है, बहुत छोटा क्या होता है, रिक्त स्थान होता है। अब आप देखिए जैसे सबसे कम रिक्त स्थान, बिल्कुल कण पास पास हो जाए, यह स्थिति कब बनती है, जब कोई पदार्थ क्या हो, ठोस हो। ठोसों में क्या होता है, इनके बीच बिल्कुल कम गैप होता है, बिल्कुल गैप सटे होती हैं कण बिल्कुल एक दूसरे की। और गैस है, गैस में जो कणों के बीच थोड़ा गैप क्या हो जाता है, अंतर बढ़ जाता है, इनके बीच जो रिक्त स्थान बढ़ जाता है। जो कण हैं, जो पदार्थ हैं, वो क्या हो जाते हैं, दूर दूर हो जाते हैं। तो यह स्थिति गैस में बनती है, किसमें बनती है, द्रव में बनती है। और जो हमने बात की थी गैस में, गैस में जो कण हैं बहुत ज़्यादा दूर दूर हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा रिक्त स्थान हो जाता है, तो यह स्थिति बनती है किसमें, गैस में। आपको धीरे धीरे सब कुछ, सब बातें क्या हो गई, समझ में आ रही होंगी। अब देखिए यहाँ पदार्थ के कण एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं, अपनी ओर खींचते हैं, एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। पदार्थ के कणों में क्या होती है, गतिज ऊर्जा होती है, वो क्या करते हैं, गति करते रहते हैं, यहाँ से वहाँ जाएंगे, वहाँ से यहाँ आएंगे। और तापमान मतलब जब हम गर्म करते हैं तो उनकी गतिज ऊर्जा है जो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। अगला देखिए, अगला पॉइंट क्या है, पदार्थ के कण अपने आप ही एक दूसरे के साथ अंतः मिश्रित हो जाते हैं। ऐसे कणों के रिक्त स्थान में समावेश के कारण होता है। किसके कारण होता है, समावेश के कारण, एक दूसरे में क्या होते हैं, मिल जाते हैं, मिश्रित हो जाते हैं। अब देखिए विसरण, विसरण क्या है, मतलब दो विभिन्न पदार्थों के कणों का स्वतः मिलना। दो विभिन्न पदार्थों के कणों का स्वतः क्या होता है, मिल जाती हैं, तो ये विसरण कहलाता है।
अब देखिए padaarth के कणों के बीच एक बल काम करता है। कौन सा बल काम करता है padaarth के कणों के बीच? और इसे हम क्या बोलते हैं? अंतराणुक बल। जब padaarth के जो कण हैं उनके बीच बल काम करता है उसे क्या कहते हैं? अंतराणुक बल। और यह बल है जो कणों को क्या करता है? एक साथ रखता है, एक साथ क्या करता है? बांधे रखता है, एक साथ रहता है। जैसी कोई पदार्थ है, जी छोटे छोटे कण हो गए, ये क्या करती है? एक दूसरे को आकर्षित करती है, अपनी ओर बांधे रहती हैं। इनके बीच में जो बल लगी उसे हम कहते हैं अंतराणिक बल। क्या कहते हैं? अंतराणिक बल। प्रत्येक पदार्थ में आकर्षण बल अलग-अलग होता है। जैसे जब अलग-अलग पदार्थ होंगे तो उनमें बल है जो बल की वो कैसा होगा? अलग-अलग रहेगा। जिनके बीच जो जैसी कोई पदार्थ है, ये छोटे-छोटे क्या हैं? कण हैं। अब जो जितने पास होंगे तो उनमें बल ज़्यादा लगेगा, जैसे ज़्यादा दूर रहेंगे तो उनमें बल है जो कम लगेगा। ये आपको बता रहे हैं कि प्रत्येक पदार्थ में जो आकर्षण बल है वो कैसा होगा? अलग-अलग होगा। और इन्हीं बलों के कारण है जो पदार्थ की क्या बनती है? अवस्था बनती है। अब देखिए कैसी बनती है अवस्था। जैसे हमने अभी तीन उदाहरण देकर बताए थे। देखिए ठोस क्या है? ठोस, इसमें बिल्कुल कण कैसी होती है? पास पास रहती हैं, पास पास रहती हैं। और एक स्थिति कब बनती है? ठोस में। गैस में क्या होती हैं? थोड़े दूर दूर होती है गैस। इसमें किसमें समझ लेते हैं हम? द्रव में समझ लेते हैं। क्या द्रव? द्रव में है जो कण कैसे होते हैं? ठोसों की अपेक्षा दूर दूर। और गैस में है जो कण बिल्कुल ज़्यादा दूर दूर होते हैं। समझ रहे हैं आप? इसमें क्या होता है? देखिए बिल्कुल पास पास है तो इनमें बल है जो आकर्षण बल है वो कैसा होगा? ज़्यादा होगा, सबसे ज़्यादा होगा। जब ये तो क्या है? ठोस है, वो हल डुल नहीं रहे। द्रव क्या रहता है? बह जाता है। ठोस क्यों नहीं बहते? ठोस इसलिए नहीं बहते हैं कि इनके बीच है जो आकर्षण बल कैसा है? ज़्यादा है। द्रव में ठोसों की अपेक्षा है जो आकर्षण बल कैसा होता है? कम होता है, जिस कारण से यह सतह पर क्या होती है? बह जाते हैं। और गैसों में क्या होता है? आकर्षण बल बिल्कुल कम होता है, जिससे क्या होते हैं? डायरेक्ट वायुमंडल में उड़ जाते हैं, जल्दी गति कर लेते हैं। कौन? गैस। अब देखिए हम जो पदार्थ की क्या होती हैं, तीन अवस्था होती हैं। आपसे बिल्कुल बन गया होगा कि पदार्थ की कितनी अवस्था होती हैं, तीन अवस्था होती हैं। कौन कौन सी? ठोस, द्रव और गैस। ठोस, द्रव और गैस। अगर आपसे पूछे कि पदार्थ की चौथी अवस्था भी होती है तो उसका नाम क्या है? प्लाज्मा। क्या नाम है उसका नाम? प्लाज्मा। ये आपको हम और आगे जाकर अच्छे से बताएँगे। अब देखिए यहाँ पदार्थ की ये अवस्था उनके कणों की विभिन्न विशेषताओं के कारण होता है।
बल लगाने पर ठोस टूट सकते हैं, लेकिन इनका आकार नहीं बदलता। बल लगाने से क्या होते हैं, कोई ठोस पदार्थ है वह टूट जाते हैं और उनका आकार लेकिन नहीं बदलता है। कोई भी चीज़ हो, हम उस पर बल लगाएँगे तो वह क्या होएगी, टूट जाएगी। अगला देखिए, द्रव का कोई आकार नहीं होता। द्रव है जो कैसे, उनका कोई आकार नहीं होता। उन्हें हम जिस बर्तन में, जिस साइज के बर्तन में डालेंगे तो वह उस आकार के हो जाएँगे। कैसे हो जाएँगे? जिस साइज के हम बर्तन में डालेंगे वह उस आकार के हो जाएँगे। जैसे ही हम द्रव को इस वाले बर्तन में भरेंगे तो इसका आकार ले लेगा। हम किसी गोले बर्तन में भरेंगे तो वह गोले जैसा आकार ले लेगा। ले लेगा कि नहीं लेगा? यहाँ हम बेलन में भरेंगे तो वह बेलन जैसा आकार ले लेगा। द्रव में है जो इसका आकार नहीं होता है, लेकिन इसका क्या होता है, परंतु द्रव का होता है आयतन। आयतन होता है। आयतन मतलब जो जितनी जगह घेरे तो वो क्या कहलाता है, आयतन कहलाता है। देखिए, द्रव में ठोस, द्रव और गैस तीनों का विसरण संभव है। द्रव में ठोस और द्रव और गैस तीनों का क्या होता है, विसरण होता है, विसरण संभव है। आगे देखिए, ठोस की अपेक्षा द्रव में विसरण की दर कैसी होती है, ज़्यादा होती है। हम यही बता रहे हैं, विसरण मतलब एक जो चीज़ है वो जल्दी से क्या हो जाए, दूसरे कणों के बीच पहुंच जाए। तो क्या होता है, ठोस की अपेक्षा द्रव है, इसमें विसरण की दर कैसी होती है, अधिक होती है। यही कारण है कि द्रव अवस्था में पदार्थ की कण स्वतंत्र रूप से क्या करते हैं, गति करते हैं, हम पहले ही बता चुके हैं। और ठोसों की अपेक्षा द्रव के कणों में के बीच है जो रिक्त स्थान भी कैसा होता है, ज़्यादा होता है। अब आप ये रिक्त स्थान समझ गए होंगे किस प्रकार से। ठोस, ठोसों एवं द्रवों की तुलना में गैसों की संपीड़ता काफ़ी अधिक होती है। संपीड़ता मतलब होता है बिल्कुल दबाना। जैसी कोई ठोस है, ठोस में संपीड़ता कैसी होती है, नगण्य होती है। क्यों? क्योंकि इनके जो कण हैं बिल्कुल पास पास रहते हैं, एक दूसरे से सटे रहते हैं। इनको हम दबाएंगे तो ये क्या होंगी, कम नहीं होंगी, क्योंकि बिल्कुल पहले से सटे हैं। ये कौन है, ठोस हैं। अब जैसे द्रव है, द्रव में थोड़ा क्या होता है, गैप होता है इन कणों में, ये थोड़े क्या होते हैं, दूर दूर होते हैं, होते हैं। तो इनमें है जो क्या होती है, संपीड़ता होती तो है लेकिन ठोसों से थोड़ी ज़्यादा होती है। और जो गैस है इसमें संपीड़ता बिल्कुल ज़्यादा होती है। कैसी होती है, बहुत ज़्यादा। इनको हम आसानी से संपीड़ित कर सकते हैं, कंप्रेशन कर सकते हैं, दबा सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा संपीड़ता किसमें होती है, गैस में होती है। किसमें होती है, अब बताइए सभी, गैस में होती है। अगला देखिए, तापमान एवं दाब में परिवर्तन करके अवस्था को क्या किया जा सकता है, बदला जा सकता है। आप बोलेंगे कैसे बदला जा सकता है, तापमान, तापमान मतलब गर्म कर देना। जैसे कोई पदार्थ क्या है, बर्फ है, क्या है? बर्फ है। इसको जब हम गर्म करेंगे, इसे हम क्या करेंगे? आँच देंगे, आग आग में क्या करेंगे? गर्म, तो यह अवस्था बदल जाएगी। बर्फ है कैसा था? ठोस। अब जैसे हमने उसको गर्म किया तो यह किसमें बदल गया? यह बदल गया भैया द्रव में। किसमें बदल गया? द्रव में। अवस्था कैसी हो गई? चेंज हो गई, पानी बन गया। पानी बन गया, किसमें बन गया? पानी द्रव बन गया। देखिए यहाँ ये बर्फ से क्या हुआ? पानी, और इसकी अवस्था हो गई द्रव अवस्था। जब हम इसको और गर्म करेंगे और गर्म करेंगे तो यह किसमें बदल जाएगा? गैस, मतलब बाष्प, भाप। क्या बन जाएगा? भाप में बन जाएगा, भाप। किसमें बन जाएगा? ये भाप बन जाएगा। अब देखिए तो ये अवस्था क्या हो गई? गैस बन गई। तो ये यही आपको समझाने का यहाँ प्रयास किया गया है कि तापमान एवं दाब में परिवर्तन करके अवस्था बदली जा सकती है। जैसे हमने अभी समझाया था आपको तापमान से, मतलब गर्म करके। अब दाब में कैसे? दाब में इस प्रकार से, जैसे भाप है, कोई गैस है, इसको हम दबाएँगे किसी पिस्टन से। जैसे यहाँ देखिए, यहाँ भरी है क्या गैस, इसे हम पिस्टन से ये लगा क्या पिस्टन, यहाँ हम यहाँ से प्रेशर डालेंगे, नीचे की ओर दबाएँगे तो यह जो कण है वो क्या होंगे? दब कर संपीड़ित हो जाएँगे और इतने बचेंगे। फिर इत, इसके नीचे क्या हो जाएँगे? द्रव। क्या हो जाएँगे? जैसे हमने दाब लगाया कण पास पास आ गए। जब पास पास आ गए तो वो क्या हो गए? द्रव अवस्था में आ गए। अब हमने जब और ज़्यादा प्रेशर लगाया और ज़्यादा दाब लगाया तो उसके कण क्या हो गए? और पास पास आ जाएँगे, बिल्कुल और सट जाएँगी। फिर अवस्था फिर बदल जाएगी और क्या हो जाएँगी? ये ठोस अवस्था में परिवर्तित हो जाएँगी। तो इस प्रकार से तापमान और दाब में परिवर्तन करके हम इनकी अवस्था को क्या कर सकते हैं? पदार्थ की अवस्था को बदल सकते हैं। अगला देखिए, जैसे तापमान पर है जो कोई ठोस पिघल कर द्रव बनता है। जैसे कोई ठोस है, हमने गर्म किया और वह क्या बन गया? तुरंत। जैसे कोई ठोस है, हमने क्या किया? इसे गर्म किया, गर्म किया तो क्या बन गया? यह बन गया भैया द्रव बन गया। ठीक है, तो यह जो ताप है उसे हम क्या कहते हैं? गलनांक। जिस ताप पर हमने ठोस को गर्म करके द्रव में बदल दिया तो वह क्या कहलाएगा? गलनांक कहलाता है। गलने की प्रक्रिया यानी ठोस से द्रव अवस्था में परिवर्तन हो जाए, ठोस से द्रव अवस्था में परिवर्तन हो जाए तो उसे क्या बोलते हैं? संलग्न भी कहते हैं। कोई क्या कहते हैं? संग, संगलन भी कहते हैं। और गलनांक भी क्या है? वही चीज है, ठोस है जो पिघल कर क्या बन जाए? द्रव में, और वह जिस ताप पर बने उसे क्या बोलते हैं? गलनांक बोलते हैं।
इसके आगे हम देखेंगे गलने की प्रक्रिया के दौरान गलनांक पर पहुँचने के बाद जब कोई पदार्थ पूरी तरह गल नहीं जाता, तापमान नहीं बदलता, चाहे उसमें और भी ऊष्मा दे दी जाए। पदार्थ के कणों की आकर्षण बल को बदलने के लिए ताकि अवस्था में क्या हो जाए, परिवर्तन हो जाए। ताप में बिना कोई वृद्धि दर्शाए पदार्थ उस अतिरिक्त ऊष्मा को क्या कर लेता है, अवशोषित कर लेता है। यह पदार्थ की में छुपी हुई, छुपी रहती है, जिसे क्या बोलते हैं, गुप्त ऊष्मा बोलते हैं। संलग्न की प्रसुप्त ऊष्मा, संलग्न की जो प्रसुप्त ऊष्मा है उसे हम कैसे बताएँगे? जैसे वायुमंडल दाब है, उसमें क्या है, एक किलोग्राम ठोस को उसकी गलनांक पर जब वह जो उसका गलनांक है उस पर द्रव में बदलने के लिए हमें जितनी ऊष्मा की क्या हो जाएगी, आवश्यकता पड़ती है, आवश्यकता होती है जितनी ऊष्मा की, उसे हम संलग्न की प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं। क्या बोलते हैं उसे? जितनी हमें गलनांक बदलने के, द्रव में बदलने के लिए आवश्यकता पड़ी ऊष्मा की, उसे हम प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं। वायुमंडलीय दाब पर वह तापमान जिस पर द्रव क्या होता है, उबलने लगता है। मतलब वायुमंडल दाब पर वह हमें तापमान बताना है जिसमें कोई द्रव क्या हो जाए, उबलने लगे, तो उस ताप को हम क्या बोलते हैं, क्वथनांक। क्या कहते हैं, क्वथनांक। गलनांक मतलब ठोस से क्या हुआ था, वह द्रव द्रव में बदल गया था, वह ताप क्या कहलाता है, गलनांक कहलाता है। अब क्वथनांक क्या कहलाता है, जो द्रव है, क्या भैया द्रव है, उसे हम इतना ज़्यादा गर्म करें कि वह क्या होने लगी, उबलने लगी। क्या होने लगी, उबलने लगी, तो वह ताप क्या कहलाता है, क्वथनांक कहलाता है। ये आपको समझ में आ गया होगा। जैसे जल का क्वथनांक कितना है, सौ अंश सेल्सियस या तीन सौ तिहत्तर केल्विन। कितना है जल का क्वथनांक? जल होता है जो हम इसे गर्म करते हैं सौ अंश सेल्सियस पर तो यह उबलने लगता है। अब आपको और अच्छी समझ में आ गया होगा। जो पानी रहता है उसे हम जब गर्म करते हैं तो सौ अंश सेल्सियस पर जब गर्म कर देंगे तो वह क्या होने लगेगा, उबलने लगेगा। अब देखिए द्रव अवस्था में जो ऊर्ध्वपातन है वो इसकी परिभाषा बताई है। द्रव अवस्था में परिवर्तन हुए बिना, मतलब कि कोई ठोस है, ठीक है, तीन अवस्था होती है, ठोस, द्रव और क्या होती है, गैस। तो ये यही बोल रहे हैं द्रव अवस्था में परिवर्तन हुए बिना, मतलब द्रव में नहीं जाना है। और ठोस अवस्था से सीधे किसमें चले जाएँ हम, गैस अवस्था में चले जाएँ।
और वापस ठोस में बदलने की प्रक्रिया, यदि हम चाहें तो गैस है जो इसको हम जब दाब बढ़ाएँगे तो वह गैस द्रव में नहीं बदलना है, गैस से सीधे किसमें बदल जाए, ठोस में बदल जाए। तो यह है जो प्रक्रिया है, इसे हम क्या बोलते हैं, ऊर्ध्वपातन कहते हैं। क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन। जब कोई पदार्थ ठोस अवस्था से सीधे गैस अवस्था में बदल जाए तो उसे हम क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन कहते हैं। कुछ उदाहरण जैसे कपूर, कपूर को जब हम जलाते हैं, जब हम उसको जलाएँगे तो पहले तो रहेगा ठोस, लेकिन हम जैसे जैसे ही इसको जलाएँगे तो वह द्रव में नहीं आता, डायरेक्ट किसमें चला जाता है, गैस में चला जाता है। लेकिन क्या उसे पहले द्रव में आना चाहिए था, क्योंकि हमने जब ऊष्मा दी इसे जलाया तो पहले इसके कण फैलेंगे तो इस किसमें जाना चाहिए था, द्रव में, लेकिन यह किसमें गया था, गैस में गया था कपूर। तो यह किसका उदाहरण है, यह ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है। कपूर, नेफ्थलीन, ये आगे और ज़्यादा भी उदाहरण देखेंगे। अब देखिए यहाँ से पदार्थ के कणों के बीच दूरी में परिवर्तन होने के कारण है जो पदार्थ की क्या होती हैं, अवस्थाएँ बनती हैं। वही कारण है दूरी में परिवर्तन। जैसी और ज़्यादा हमने पहले देखा था जो तीन अवस्थाएँ होती हैं, ठोस, द्रव, गैस। अब इनमें देखिए ठोस में बिल्कुल कण कैसे रहती हैं, बार बार हम वही आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं। कण कैसे कैसे रहेंगे, बिल्कुल पास पास रहते हैं। गैस में ये ठोस में रहते बिल्कुल सटे हुए, इनके बीच रिक्त स्थान बहुत कम होता है, होता ही नहीं है। और जो द्रव है इसमें कण हैं जो ठोस की अपेक्षा थोड़े कैसे होते हैं, दूर दूर होते हैं। इनके बीच है जो रिक्त स्थान होता है द्रवों में, कैसा होता है, रिक्त स्थान ठोसों की अपेक्षा ज़्यादा होता है। और देखिए यहाँ से गैस में है जो कण कैसे होते हैं, बहुत ज़्यादा दूर दूर होते हैं। कैसे होते हैं, और ज़्यादा दूर दूर होते हैं। ये किसमें होते हैं, गैस में। वही लिखा था इसमें, पदार्थ के कणों के बीच की दूरी में परिवर्तन होने के कारण उसमें अवस्थाएँ बढ़ क्या होती हैं, बदलती हैं। जैसे दो कणों के बीच इसमें दूरी कैसी है, बहुत कम है। यहाँ देखिए इस कण में इस कण में दूरी कैसी है, ज़्यादा हो गई। इसमें और इसमें इनकी तुलना करें तो सबसे ज़्यादा इन्हों में है। इस वाली जो गैस है इसमें कणों के बीच की दूरी है जो कैसी है, सबसे ज़्यादा है। तो इसमें क्या हो रही है, अवस्था बदल रही कि नहीं बदल रही। ठोस है उनके कण के बीच की दूरी है कैसी है, बहुत कम। द्रवों में ठोस से ज़्यादा, गैस में सबसे ज़्यादा। आगे देखिए ठोस मतलब CO2 द्रव अवस्था में आए बिना सीधे गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाती है। ये भी किसका उदाहरण है, ऊर्ध्वपातन का। ठोस है जो CO2 है वो द्रव अवस्था में नहीं आती, सीधे किसमें बदल जाती है, किसमें बदल जाती है, सीधे गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाती है। यही कारण है कि ठोस जो कार्बन डाइऑक्साइड को क्या बोलते हैं, शुष्क बर्फ कहते हैं। शुष्क बर्फ किसे कहते हैं, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहते हैं।
दाब बढ़ने और तापमान घटने से गैस द्रव में बदल सकती है। दाब बढ़ाने और तापमान को कम करने से गैस को हम किसमें बदल सकते हैं? द्रव में बदल सकते हैं। बिल्कुल बदल सकते हैं। दाब को क्या करना है? बढ़ाना है। मतलब हमें कोई चीज़ हम भरे हैं, गैस भरे हुए हैं, इस पर हम और ज़्यादा प्रेशर लगाएँगे, इसके जो स्थान है वो और कम करेंगे। जैसे अभी इतने में फैला है, हम इसको इतने में कर देंगे, तो जो इतने पूरे एरिया में कण थे गैस के, वो क्या हो जाएँगे? बिल्कुल सिकुड़ कर इतने कम साइज में जो कम हमने प्रेशर लगाया तो उनके कण हैं जो बिल्कुल पास पास आ जाएँगे। जब गैस थी उसकी कण पास पास आ गए तो ये किसमें बदल जाएगा? द्रव में बदल जाएगा। हम पहले से ही जान चुके हैं, जब क्या हो जाए, कण बिल्कुल पास पास आ जाए तो वह जो अवस्था क्या होती है, बदल देते हैं। आगे देखिए, क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव के वाष्प में परिवर्तित होने की जो प्रक्रिया है उसे क्या बोलते हैं? वाष्पीकरण। कैसे वाष्पीकरण? क्वथनांक मतलब होता है बिल्कुल उबलना। क्या होता है? उबलने लगी जब कोई पदार्थ, जब कोई द्रव, जैसे क्वथनांक से कम ताप पर, जैसे जल है, जल सौ अंश सेल्सियस पर क्या होता है? उबलने लगता है। अब ये बोल रहे हैं क्वथनांक से कम तापमान पर, जो क्वथनांक है वह सौ अंश सेल्सियस है। अब इससे कम तापमान पर है जो द्रव का क्या होता है, वाष्प में बदल जाए। जैसे हम नब्बे पर गर्म कर रहे, अस्सी पर गर्म कर रहे, उबल नहीं रहा द्रव, द्रव क्या हो रहा है, उबल नहीं रहा, गर्म करते जा रहे हैं अस्सी पर, सत्तर पर, तो जो द्रव का वाष्प में बदलना, द्रव का है जो भाप में ऊपर उड़ना, तो वह क्या कहलाता है? वाष्पीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? वाष्पीकरण कहलाता है। अगला पॉइंट देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वाष्पीकरण से क्या होती है? शीतलता आती है। क्या आती है? शीतलता आती है। आपसे पूछा जाएगा कि जो गर्मी के दिनों में कूलर है जो क्या होता है, हमें ठंडी हवा क्यों देता है, या मिट्टी के जो घड़े होते हैं, मिट्टी के जो मटके होते हैं, वह हमें ठंडा पानी क्यों उपलब्ध करता है, क्यों उपलब्ध करता है? तो इसका वही कारण है। जैसे है कूलर है, उसमें से क्या हो रहा है, चारों तरफ से पानी गिर रहा है, पानी क्या हो रहा है, भाप भाप बन रही है, उसकी बाष्पीकरण हो रहा है, वायुमंडल में जा रहा है, क्योंकि गर्मी है, जिस कारण से क्या आती है, शीतलता आती है, ठंडा हो जाता हुआ है। और जो मटके का पानी है वह ठंडा क्यों होता है? तो वह ठंडा इसलिए होता है कि उसमें मट मिट्टी के बर्तन है, जो मटका है, छोटे छोटे उसमें छिद्र पाए हो जाते हैं। छिद्रों के द्वारा क्या होता है, जो उसमें जल भरा है उसका क्या होता है, बड़े ही आसानी से वह वायुमंडल में चला जाता है, उसका बाष्पीकरण होता रहता है। तो जिस कारण से हमें गर्मी में क्या होती है, मिट्टी का जो घड़ा रहता है उसमें ठंडा पानी हमें उपलब्ध हो जाता है। तो हम बड़े ही अच्छे से पानी पीते हैं कि हम मटके का पानी पिएँगे गर्मियों में ठंडा ठंडा। अब देखिए जो पाठ के अंदर क्वेश्चन आए हैं उनको हम यहाँ उनके उत्तर भी देखेंगे। तो आप देखिए इनको अच्छे से कॉपी में आपको लिख लेना है और आपको याद भी करना है, ताकि जो आपका उद्देश्य है, आपका जो लक्ष्य है, लक्ष्य क्या है, हंड्रेड प्रतिशत अंक है, मतलब पूरे में से पूरे अंक आपको तभी मिलेंगे। देखिए तो आप और समझते जाइए। यहाँ देखिए निम्नलिखित में से कौन से पदार्थ हैं, यहाँ आप बताइए कौन से पदार्थ है। यहाँ नाम लिखे हैं कुर्सी, ये सब जानते होंगे जिस पर आप पढ़ाई करते हैं, जिस पर आप बैठकर पढ़ाई करते हैं, स्कूलों में भी आपको मिलेगी कुर्सी। वायु, हमारे चारों ओर क्या है, वायु का आवरण है। वायु क्या है, एक मिश्रण है, इसमें ऑक्सीजन गैस भी रहती है, कार्बन डाइऑक्साइड भी गैस रहती है, नाइट्रोजन गैस रहती है, ये सारी गैसें इसमें भरी हुई हैं। स्नेह, गंध, गंध आप समझते ही होंगे, गंध हम नाक के द्वारा उसे पहचानते हैं कि किस प्रकार की गंध है, दुर्गंध है या अच्छी वाली गंध है। घृणा, बादाम खाने की चीज़ है। विचार हमारे मस्तिष्क में, माइंड में आते हैं, किस प्रकार के विचार आप रखते हैं। शीत, शीतल पेय, इत्र की सुगंध, बाजार मार्केट में कई प्रकार के जो इत्र रहते हैं, अच्छी वाले भी, अच्छी सुगंध के भी रहते हैं, आप जो भी पसंद करते हैं, कई प्रकार के इत्र मिलती हैं। तो ये आपको कुछ पदार्थ दिए हैं, इनमें से बताना है कि जो पद, नाम दिए हैं इनमें से बताना है जो पदार्थ हैं कौन कौन से हैं पदार्थ। देखिए यहाँ से कुर्सी क्या है, पदार्थ है, क्योंकि यह छोटे छोटे कणों से जो लकड़ी के हैं, लकड़ी से मिलकर बनी होती है, और इसमें लकड़ी है, लकड़ी भी एक छोटे छोटे कणों से मिलकर बनी है। वायु, वायु क्या है, पदार्थ है, वायु में उपस्थित बहुत सारे कण हैं, ऑक्सीजन के भी कण हैं, मिश्रण है ये तो इसमें भी। बादाम, शीतल पेय आदि क्या है, ये पदार्थ है। अब देखिए गंध है, गंध कोई चीज है, यह तो नाम है। घृणा यह पदार्थ ही क्या नहीं है। विचार, हमारे मस्तिष्क में विचार आ रहा है, थोड़े थोड़े कणों से थोड़ी मिलकर बना है। तो हमें यहाँ क्या करना था, छांटना था कि कौन कौन सी यहाँ दिए गए हैं वो क्या है, पदार्थ है। तो हम यहाँ उत्तर में इतना लिख देंगे। अगला देखिए यहाँ से निम्नलिखित प्रक्षेपण की कारण बताइए। क्या बताना है हमें, देखिए क्वेश्चन, गर्मा गर्म खाने की गंध है जो कई मीटर दूर से ही आपके पास पहुँच जाती है, लेकिन ठंडे खाने की जो महक है, महक होने के लिए आपको उसके पास जाना पड़ता है। जब हम खाना बनाते हैं, हम किचन में अपने, जब हम अपने घरों में जब खाना बनता है तो क्या होता है, उसकी गंध हमें कई मीटर दूर क्या होती है, अपने पहुँच जाती है, अपने आप पहुँच जाती है। लेकिन जब ठान, जब खाना जो ठंडा हो जाता है तो उसकी जो महक होती है वो हमें नहीं उतने दूर से समझ में आती है, उसके पास जाना पड़ता है, तब हमें पता चलता है कि किस प्रकार से हमारा खाना बना है, स्वादिष्ट बना है, अच्छा बना है। तो इसका हमें कारण बताना है। तो कारण क्या है, यहाँ देखिए हमने आपको जितना बताया था आप वो याद देखती, आप उसको जो कारण है वो देखिए किस कारण से क्या होता है, तो हम यहाँ बड़े ही आसानी से समझ पाएंगे। जैसे यह पदार्थ के कणों की विशेषताओं का गुण है। क्या होता है, जब तापमान बढ़ने से उनकी कणों की क्या होती है, गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। जब हम खाना बनाते हैं तो क्या करते हैं, गर्म करते हैं, गर्म करते हैं कि नहीं करते, तभी तो हम खाना बनाते हैं। उसमें प्याज डालेंगे, नमक डालेंगे, पानी डालेंगे, मसाला डालेंगे और नीचे से क्या हो रहा है, गर्म हो रहा है। तो गर्म करने से क्या होती है, जो कण रहते हैं उनकी गतिज ऊर्जा क्या होती है, बढ़ जाती है। क्या होती है, कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है। और ये कण होते हैं गतिज ऊर्जा बढ़ने से जो इनकी दूरी है वो क्या, और कणों के बीच रिक्त स्थान क्या होता है, बढ़ जाता है और ये फैल जाते हैं। जैसे ही हमने क्या गर्म होते हैं जब पदार्थ तो उनकी गतिज ऊर्जा है बढ़ जाती है और गतिज ऊर्जा बढ़ने से इनके जो कण हैं वो उनकी बीच की दूरी भी क्या होती है, बढ़ जाती है, बीच की दूरी बढ़ जाती है और उनके बीच रिक्त स्थान बढ़ जाता है। और हमें क्या होता है, जो इनकी जो फैलने लगते हैं जो कण होते हैं वो क्या होते हैं, वायुमंडल में फैलने लगते हैं। यही कारण है कि जो गर्म खाने की महक है ठंडे खाने की अपेक्षा तेजी से हमारे पास पहुंच जाती है। समझ गए होंगे आप इसका क्या कारण है। तो ये आपको लिखना है, लिख लेना है, यहाँ से आप लिख सकते हैं उत्तर बड़े ही आसानी से। अगला देखिए, अगला प्रश्न है हमारा, स्विमिंग पूल में, स्विमिंग पूल में है जो गोताखोर पानी काट पाता है, इस, इससे पदार्थ का कौन सा गुण हमें प्रक्षेपित होता है। यह क्रियाकलाप यह दर्शाता है कि जो पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, यदि पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान नहीं होता तो गोताखोर पानी को नहीं काट पाता, नहीं काट पाता। क्या? क्योंकि जो पदार्थ है अब उसमें क्या होता है, रिक्त स्थान, तो उसके कारण हम क्या कर, जो गोताखोर है वो क्या करता है, पानी को काट लेता है। यदि कणों के बीच जो रिक्त स्थान नहीं होता तो वो गोताखोर पानी को नहीं काट पाता। जो पदार्थ है, पदार्थ के कणों की विशेषताएं क्या होती हैं वो हमें लिखना है, लिखना है यहाँ से। देखिए तो क्या लिखेंगे, पदार्थ की निम्न विशेषताएं होती हैं। पदार्थ के कणों के बीच क्या होता है, रिक्त स्थान होता है। पदार्थ के कण निरंतर क्या होते हैं, गतिशील होते हैं। और पदार्थ के कण एक दूसरे को क्या करते हैं? आकर्षित करते हैं। ये हमने आपको पहले ही बता चुके हैं। सभी बातें आपको क्या होंगी, पहले ही आपको हमने बता दी हैं। जैसे कोई पदार्थ है, वह छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है। उनमें क्या होता है, जब ठोस है तो कण बिल्कुल पास पास होंगे, द्रव है तो थोड़े दूर होंगे ठोसों की अपेक्षा, गैस है तो उसके कण होते हैं सबसे ज़्यादा दूर होते हैं। जैसे पदार्थ है, हमने ये आपको फिर समझाने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ से आपको समझ में तो आ गया होगा, लेकिन हम दोबारा से समझ लेते हैं। ये कोई पदार्थ है, कोई चीज़ है, अब ये छोटे छोटे कणों से मिलकर बनी है। अब देखिए इसकी गुण लिखनी थी हमें पदार्थ की। पदार्थ के कणों के बीच क्या होता है, रिक्त स्थान होता है, थोड़ा भी होता है, कुछ में ज़्यादा होता है, कुछ में बहुत ज़्यादा होता है, रिक्त स्थान होता है। इतनी बात आपको बता रही है। तो देखिए इन कणों के बीच क्या है, रिक्त स्थान, थोड़ा यहाँ है, थोड़ा यहाँ है, थोड़ा यहाँ है, समझ रहे हैं आप। तो क्या होता है, पहला पॉइंट कि पदार्थ है उनके बीच में रिक्त स्थान होता है। पदार्थ के कण निरंतर क्या होते हैं, गति करते रहते हैं। ये यहाँ से यहाँ चले जाएंगे, यहाँ से यहाँ चले जाएंगे, क्या होता है, गति करते रहते हैं। लेकिन लेकिन ठोसों में ये गति कैसी होती है, बिल्कुल कम करती, गति नहीं करती ठोसों में। गैस की जो द्रव है इसके कण क्या होते हैं, गति करते हैं गैसों में, तभी तो वो बहते हैं आसानी से। और जो गैस है इसके कण हैं, जो कोई पदार्थ गैस अवस्था में इसके कण बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, गति करते हैं, बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, गति करते हैं। तो आप दूसरा भी समझ गए होंगे। तीसरा क्या है पॉइंट, पदार्थ के कण एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। पदार्थ है जो इसके कण क्या करते हैं, एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। आकर्षित कैसे करते हैं, ये वाला कण है इसको आकर्षित करेगा, अपनी ओर खींचेगा, ये इसको करेगा, ये इसको करेगा। अब देखिए फिर चीज क्या कंडीशन आ गई कि जो ठोस हैं इनकी आकर्षण का मान होता है ठोसों में सबसे ज़्यादा होता है, सबसे ज़्यादा बिल्कुल कण है एक दूसरे को बहुत ज़्यादा आकर्षित करते हैं ताकि ये टूट ना पाए। यदि ये टूट जाएंगे तो ये निकल जाएगा, अलग हो जाएगा ये, तो भी क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा आकर्षित करते हैं, अपनी ओर आकर्षित करते हैं। अब जैसे ही द्रव में बात आ जाए तो ठोसों की अपेक्षा इनके द्रव में क्या होता है, आकर्षण का मान है, जो आकर्षण बल है वह कम होता है, किसमें, द्रव में। और जो गैस है, गैसों में बिल्कुल बहुत ज़्यादा, बहुत कम होता है। कैसा कम, बिल्कुल आसानी से उड़ जाते हैं गैस के कण, क्यों, दूर दूर रहते हैं, आकर्षण बल का मान कम होता है। समझ गए आप पदार्थ की विशेषताएं, बहुत अच्छे से हम आपको बता रहे हैं और बहुत ही आसानी से आपको क्या होंगी, समझ में आ रही होंगी। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी तत्व की द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या किसी तत्व के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को घनत्व कहती हैं। यहाँ क्या बोला है, परिभाषा दी गई है यहाँ से देखिए। यहाँ घनत्व का क्या होता है सूत्र, घनत्व बराबर होता है, घनत्व बराबर होता है द्रव्यमान बटे आयतन। क्या होता है? द्रव्यमान बटे आयतन। तो प्रति इकाई आयतन में इसको हम एक मान लें, प्रति इकाई आयतन में जो क्या होता है, द्रव्यमान होता है, इकाई आयतन में जो द्रव्यमान होता है उसे हम क्या बोलते हैं, घनत्व बोलते हैं। तो ये आपको बताया गया है उदाहरण सूत्र के द्वारा, घनत्व का सूत्र दिया है द्रव्यमान बटे आयतन। अगला देखिए हम और प्रश्न उत्तर देखते हैं। यहाँ से विसरण किसे कहते हैं, पहले ही जान चुकी, दो पदार्थों के कणों का स्वतः मिलना विसरण कहलाता है। क्या कहलाता है? विसरण कहलाता है। गलनांक ये भी आप जानती होंगी, वह ताप जिस पर कोई पदार्थ क्या हो जाए, गलना गलना शुरू कर दी, गलना क्या कर दी, शुरू कर दी। जैसे कोई ठोस था उसे हमने क्या किया, वह ताप बताना है, जिस ताप पर वह बदल जाए, द्रव में क्या हो जाए, बदल जाए, तो उसे हम क्या कहते हैं, गलनांक कहते हैं। अगला देखिए क्वथनांक, वह ताप, क्वथनांक वह ताप जिसमें कोई पदार्थ है क्या हो जाए, उबलना शुरू कर दी, वह ताप बताना है हमें। वह ताप जिस पर कोई पदार्थ उबलने लगे उसे क्या कहते हैं, क्वथनांक कहते हैं। ये आपको अब बिल्कुल सरल लगने लगी होंगी। शुष्क बर्फ किसे कहते हैं बताइए। शुष्क बर्फ ठोस CO2, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहते हैं। padaarth kee avastha के लिए उत्तरदायी कारक का नाम बताइए। हमें बताना है क्या, जैसे उत्तरदायी कारण कैसे, जैसे कोई पदार्थ ठोस है, कोई पदार्थ द्रव है, कोई पदार्थ गैस है, इसके होने के उत्तरदायी कारण कौन सी है, ताप और दाब। क्या है, ताप और दाब। इनके माध्यम से हम कोई भी पदार्थ है उसकी अवस्था में क्या कर सकते हैं, परिवर्तन कर सकते हैं, बदल सकते हैं। ठोस है तो हम उसको द्रव में बदल देंगे, द्रव है तो उसको हम गैस में बदल देंगे। लेकिन कब, इसके लिए ताप और दाब हमें लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा, ताप और दाब। इसमें हम परिवर्तन करके इनकी अवस्था को क्या कर सकते हैं, पदार्थ की अवस्था को बदल सकते हैं। अब देखिए गुप्त ऊष्मा से आप क्या समझती हैं, गुप्त ऊष्मा से आप क्या समझते हैं, तो यहाँ हम क्या लिखेंगे, अवस्था परिवर्तन के लिए समय स्थिर ताप पर पदार्थ के एकांक द्रव्यमान को दी गई आवश्यक ऊष्मा को क्या बोलते हैं, गुप्त ऊष्मा कहते हैं।
गुप्त ऊष्मा कहते हैं। यहाँ देखिए और अच्छे से समझेंगे, जब कोई पदार्थ भौतिक अवस्था मतलब ठोस से दूसरी अवस्था द्रव में परिवर्तित होता है तो एक नियत ताप पर उसे क्या दी जाती है, कुछ ऊष्मा प्रदान करनी पड़ती है। वह एक नियत ताप की जो ऊष्मा रहती है नियत ताप पर, उसे हम क्या बोल, ऊष्मा प्रदान क्या करता है, वह करता है नियत ताप पर ऊष्मा प्रदान करता है। ये आपको बताया गया है। गुप्त ऊष्मा जो पदार्थ को हमें जब हम देते हैं गुप्त ऊष्मा तो उसे जो अवस्था परिवर्तन में खर्च होती है क्या बोलते हैं उसे। जैसे आपको हम बता रहे हैं, किसी पदार्थ की है जो गुप्त ऊष्मा वह मात्रा होती है जो उसके इकाई मात्रा द्वारा अवस्था परिवर्तन के समय क्या होती है, अवशोषित की जाती है। कोई पदार्थ क्या कर ले, अवस्था परिवर्तन करना है, लेकिन हम ऊष्मा दे रहे हैं, कोई परिवर्तन नहीं हो रहा उसकी अवस्था में। जैसे कोई ठोस है, हमने इसको क्या किया, गर्म किया, या हम इसको क्या कर रहे हैं, गर्म करना मतलब ऊष्मा देना, ठोस को हम ऊष्मा दे रहे, लेकिन इसकी अवस्था में अभी कोई परिवर्तन नहीं हुआ। हम और ऊष्मा दे रहे लेकिन फिर भी नहीं हुआ। हम ऊष्मा तो उसे दे रहे हैं, अपनी एनर्जी खर्च कर रहे हैं, लेकिन कुछ समय बाद क्या होता है, उसमें परिवर्तन हो जाता है और वो द्रव बदल जाता है। तो यह जो हमने ऊष्मा दी थी किसी पदार्थ को, तो वह कौन सी ऊष्मा कहलाती है, गुप्त ऊष्मा कहलाती है। अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए हम ठोस, द्रव और गैस के गुणधर्म, कुछ नहीं करना, अकेले आपको चित्र हम बना के समझा रहे हैं, आप जो पॉइंट लिखे हैं वो आप बिल्कुल समझ जाएंगे। कैसे ठोस, द्रव और गैस में जो देखिए यहाँ ठोसों में क्या होता है, कण बिल्कुल पास पास रहते हैं। ये ठोस का हम आपको बता रहे हैं। देखिए यहाँ, ठीक है, ठोस का हमने ये चित्र बना लिया ठोस। पहला पॉइंट है, ठोस पदार्थ का आकार निश्चित होता है। होता है कि नहीं होता आप बताइए। क्यों? कण बिल्कुल पास पास रहते हैं, इनके बीच में, कणों के बीच रिक्त स्थान कम होता है, जिस कारण से ये क्या होती है, इनकी आकार होता है वो निश्चित होता है। अब देखिए सीमाएं तथा मतलब आकार और स्थिर आयतन होता है। इसका जो आकार कैसा होता है, स्थिर, बदलता नहीं है ठोसों का आकार, और जो आयतन रहता है वो भी कैसा होता है, स्थित होता है। अगला देखिए तीसरा, बाह्य बल लगाने पर ठोस अपने आकार को क्या करता है, बनाए रखता है। मतलब जब हम इसमें बल लगाएंगे तो जो ठोस होते हैं वो क्या होते हैं, आकार को बनाए रखते हैं, आकार इनका बदलता नहीं है आसानी से ठोसों का।
अंतराणुक बल होता है जो ठोसों में कैसा होता है, द्रव और गैस की अपेक्षा ज़्यादा होता है। अंतराणुक बल आप समझ रहे हैं, जैसे कोई एक एक कण है और एक एक कण है, इनके बीच जो बल लगे उसे बोलते हैं अंतराणिक बल। अब देखिए जब कण बिल्कुल पास पास है तो उनके बीच है जो क्या लगेगा, बल है वो ज़्यादा लगेगा। समझ रहे हैं आप, बिल्कुल राइट। अगला देखिए द्रव के गुणधर्म। अब बिल्कुल कुछ नहीं करना, आप बिल्कुल समझ गए होंगे। इनका आकार क्या होता है, नहीं होता, होता तो है लेकिन निश्चित नहीं होता। क्या होता है, इनका द्रव का आकार निश्चित नहीं होता। ये जिस बर्तन में डालेंगी ये उस आकार की हो जाएंगी, लेकिन इनका आयतन निश्चित होता है। क्या होता है, इनका आयतन निश्चित होता है। द्रव का आकार निश्चित नहीं होता लेकिन आयतन निश्चित होता है। द्रव में अगला देखिए तीसरा, द्रव में बहाव होता है, मतलब बहने का गुण होता है। इनका आकार क्या होता है, बदलता रहता है। क्या होता है, बदलता रहता है। अगला देखिए क्या लिखेंगे चौथे में, अंतराणिक बल है ठोसों से क्या होता है, कम होता है। कैसे कम होता है, जैसे इसमें देखिए जो इसके कण थे वो ठोसों में बिल्कुल सटे हुए थे, द्रवों में क्या हो गए, दूर दूर हो गए। तो इनमें जो बल है अंतराणिक बल वो कैसा लगेगा, कम लगेगा। आया समझ में। अगला देखिए यहाँ से हम अब देख रहे हैं गैस में, गैस की गुणधर्म में क्या लिखेंगे, ठोसों एवं द्रवों की तुलना में गैसों की संपीड़िता अधिक होती है। संपीड़िता मतलब इन्हें इनके जो आकार है उनको हम कम कर सकते हैं, दबा सकते हैं। इनकी कणों के बीच में जो बल है उसको हम कम करके सकते हैं, संपीड़ कर सकते हैं। अब देखिए इनकी कणों के बीच है जो अंतराणिक बल कैसा होता है, कम होता है। क्यों, कण है जो बहुत ज़्यादा दूर दूर होते हैं और दूर दूर होने से इनमें जो बल लगता है वो कम लगता है। गैस को आसानी से क्या किया जा सकता है, दबाया जा सकता है। और ये हम ये भी लिख सकते हैं गैसों का कोई आकार नहीं होता है। क्या नहीं होता है, आकार नहीं होता। और इनमें विसरण है जो काफ़ी तेज होता है। सबसे ज़्यादा विसरण किसमें होता है, गैसों में होता है। ये आपको याद कर लेना है। और देखिए और क्वेश्चन क्या बनेंगे आपके जो अध्याय से, पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, उदाहरण देकर समझाइए। जब अब इसके उत्तर में हम क्या लिखेंगे, तो पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है, उदाहरण देकर समझाइए। कैसे हम बताएंगे, जब हम एक बीकर में पानी लेते हैं और उसमें हम क्या डालते हैं, पोटेशियम परमैंगनेट के कुछ कण डाल देते हैं। कुछ देर बाद हम देखते हैं पोटेशियम परमैंगनेट पूरे बीकर में क्या होते हैं, फैल जाते हैं। अर्थात पोटेशियम परमैंगनेट का है जो प्रत्येक कण है जल के प्रत्येक कणों के बीच क्या होता है, मिल जाता है, जिससे हमें क्या पता चलता है कि कणों के बीच होता है जो रिक्त स्थान होता है। अगला देखिए, क्या गैस उस पूरे बर्तन को पूरी तरह भर देती है जिसमें जिसमें उसको मतलब रखा है? हमने किसी बर्तन में गैस भर दी, अब आपको बताना है क्या यह पूरे बर्तन में भर गई गैस? तो देखिए, द्रवों की तुलना में गैसों की संपीड़ता क्या होती है? अधिक होती है, जिससे ये जिस बर्तन में डालना होता है तेजी से स्थान ले लेते हैं और क्या होते हैं, पूरी तरह से भर देते हैं। ये आपको इसके उत्तर में लिखना था। वाष्पीकरण के कारण शीतलता कैसे होती है? आपको हम पहले ही बता चुके हैं, वाष्पीकरण के दौरान जो कम हुई ऊष्मा को क्या होता है, पुनः प्राप्त करने के लिए द्रव हैं जो अपने कण आसपास की ऊष्मा को क्या कर लेते हैं, ऊर्जा को अवशोषित कर लेती हैं। इस तरह से आसपास से ऊर्जा अवशोषित होने से आसपास ठंडक होने लगता है और हम उसमें क्या आ जाती है, शीतलता आ जाती है। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ क्यों कहते हैं? क्यों कहते हैं? क्योंकि यह होती है जो ठो, मतलब ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है द्रव अवस्था में आए बिना सीधे किसमें बदल जाए, गैस अवस्था में यह परिवर्तित हो जाती है। यही कारण है कि इसको क्या बोलते हैं, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को हम क्या बोलते हैं, शुष्क बर्फ कहते हैं। मतलब जो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड उसे शुष्क बर्फ क्यों कहते हैं, तो इसका यही कारण है कि यह जो जब वायुमंडलीय दाब पर है जो क्या होता है, इसे हम अवस्था परिवर्तन करते हैं इसको, तो यह सीधे मतलब द्रव अवस्था में नहीं आती, ठोस से सीधे किसमें बदल जाती, गैस में बदल जाती, जिस कारण से इसे हम शुष्क बर्फ के नाम से जानते हैं। ऊर्ध्वपातन किसे कहते हैं? अब तो आपको बिल्कुल अच्छे से बनने ही लगा होगा ऊर्ध्वपातन किसे कहते हैं। जब कोई ठोस पदार्थ, जब कोई पदार्थ ऐसा भी लिख सकते हैं, द्रव अवस्था में आए बिना सीधे गैस अवस्था में बदल जाए, गैस अवस्था में परिवर्तित हो जाए, उसे हम क्या कहते हैं, ऊर्ध्वपातन कहते हैं। वाष्पीकरण को प्रभावित करने वाले कारक बताइए। क्वेश्चन क्या बनेगा, वाष्पीकरण। क्या बनेगा, वाष्पीकरण प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन सी हैं। अब देखिए, सतह क्षेत्र बढ़ने पर, मतलब जो सतह का एरिया है वो बढ़ जाए तो वाष्पीकरण पर क्या प्रभाव पड़ेगा। वाष्पीकरण एक क्या है, सतही प्रक्रिया है, और सतही क्षेत्रफल बढ़ने पर है जिसकी जो वाष्पीकरण की दर क्या होती है, बढ़ जाती है। कैसी, जैसे आप जब कप में चाय पीते हैं तो वह क्या होती है, और जब आप प्लेट प्याले में चाय पीते हैं, प्लेट में चाय पीते हैं, इससे क्या होता है, जैसे आप कप में चाय पियेंगे तो वह ज़्यादा गर्म लगेगी आपको, और जब आप प्याले में चाय पियेंगे तो वह कम गर्म लगेगी। क्यों? जब आप कप में चाय लिए थे तो इसका जो एरिया था, क्षेत्रफल था, वह कम था। जैसे ही चाय को आपने प्याले में डाला, प्याले में क्या किया, चाय को ली, तो इसका जो क्षेत्रफल है वो बढ़ गया।
और जो गर्म चाय थी वह जल्दी क्या होने लगी, ठंडी होने लगी, जिससे आपको जो गर्म थी वह आपको बहुत कम गर्म लगी। यही आपको आप समझाने का हम प्रयास कर रहे हैं कि जो सतह क्षेत्रफल बढ़ने से जो वाष्पीकरण की प्रक्रिया है वो कैसी होती है, बढ़ जाती है। अगला देखिए, तापमान में वृद्धि से वाष्पीकरण पर क्या प्रभाव पड़ता है। तापमान बढ़ाने से पदार्थ के कणों की जो गतिज ऊर्जा है वो कैसी होती है, बढ़ जाती है, जिससे क्या होता है, जब कणों की गतिज ऊर्जा बढ़ेगी जिससे वाष्पीकरण की दर भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। आर्द्रता में कमी, क्या है यहाँ आर्द्रता में कमी देखिए, वायु में उपस्थित है जो जल वाष्प की मात्रा, जिसे हम क्या बोलते हैं, आर्द्रता कहते हैं। आर्द्रता जल वाष्प बढ़ने से क्या होगी, आर्द्रता बढ़ेगी, और आर्द्रता बढ़ने से है जो वाष्पीकरण की दर क्या होगी भैया, कम होने लगेगी। समझ रहे हैं आप, कम होने लगेगी। आर्द्रता बढ़ने से है जो वाष्पीकरण की दर क्या हो जाएगी, घट जाएगी। अब वायु की गति में वृद्धि, देखिए जब वायु की गति में वृद्धि होगी तो वाष्पीकरण की जो कण हैं वो तेजी से वायु के साथ क्या जाएँगे, उड़ जाएँगे, जिससे आप आसपास की वाष्पीकरण की मात्रा क्या हो जाएगी, घट जाएगी। अब देखिए प्लाज्मा, हमने आपको बताया था कि पदार्थ की चौथी अवस्था कौन सी है, प्लाज्मा है। प्लाज्मा क्या है, तो यहाँ हम लिखेंगे प्लाज्मा पदार्थ की चौथी अवस्था है। नियान बल्ब के अंदर नियान गैस और फ्लोरोसेंट ट्यूब के अंदर हीलियम या कोई ऐसी गैस होती है जिसमें क्या होती है, विद्युत ऊर्जा प्रवाहित करने पर गैस क्या हो जाए, आयनीकृत हो जाए, आयनीकृत यानी आवेशित हो जाए। आवेशित होने से जो ट्यूब है या बल्ब के अंदर क्या होता है, चमकीला पदार्थ तैयार होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मा कहा जाता है। ये क्या है, प्लाज्मा। गुप्त ऊष्मा किसे कहते हैं, ये आपको हमने पहले बताया था, हम अब इसके उत्तर में भी लिखेंगे तो आप अच्छे से और ज़्यादा समझ जाएँगे। गलने की प्रक्रिया के दौरान है जो गलनांक पर पहुँचने के बाद जब कोई पदार्थ पूरी तरह से गल नहीं पाता, तापमान नहीं बदलता, चाहे उसमें और भी ऊष्मा दे दी जाए, और जो पदार्थ के कणों के आकर्षण बल को बदलने के लिए ताकि पदार्थ की क्या हो जाए, अवस्था बदल जाए, अवस्था में परिवर्तन हो सके, तापमान में बिना कोई वृद्धि दर्शाए पदार्थ उस अतिरिक्त ऊष्मा को क्या कर लेता है, अवशोषित कर लेता है, और यह जो ऊष्मा होती है उसे क्या कहते हैं, हम गुप्त ऊष्मा से जानते हैं या गुप्त ऊष्मा कहलाती है।
अगला देखिए, संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा किसे कहते हैं? संगलन की जो प्रसुप्त ऊष्मा किसे कहते हैं? तो इसमें हम इसके उत्तर में लिखेंगे, वायुमंडलीय जो दाब रहता है एक किलोग्राम ठोस को उसके गलनांक पर द्रव्य में बदलने के लिए जितनी ऊष्मीय ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे संगलन की प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं। वायुमंडल की गुप्त ऊष्मा से आप क्या समझते हैं? जो बाष्पीकरण क्या लिखा है, बाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा से आप क्या समझते हैं? वायुमंडलीय दाब पर हम फिर वही लिखेंगे, वायुमंडलीय दाब पर एक किलोग्राम द्रव को उसके क्वथनांक या गैसीय अवस्था में परिवर्तन करने के लिए जितनी ऊष्मा की आवश्यकता होती है उसे हम क्या बोलते हैं? बाष्पीकरण की प्रसुप्त ऊष्मा कहते हैं। संघनन क्या है? संघनन क्या है? संघनन क्या है? वह प्रक्रिया जिसमें गैस संघनित होकर, मतलब गैस के कण पास पास आ जाते हैं, जो क्या होती है, जुड़ जाते हैं, जुड़कर वह द्रव में परिवर्तित होने लगता है या परिवर्तित हो जाता है, तो वह क्या कहलाती है? संघनन कहलाती है। गैस के कण कैसे दूर दूर थे, जब वो बिल्कुल पास पास आ गए तो किसमें परिवर्तित हो गए? द्रव में परिवर्तित हो गए। यह है क्या कहलाएगा? संघनन कहलाएगा। अगला देखिए, सौ अंश सेल्सियस पर भाप अर्थात बाष्प के कणों में उसी तापमान पर पानी के कणों की अपेक्षा अधिक ऊर्जा होती है, क्यों? ऐसा इसलिए होता है क्यों? भाप में, भाप के कणों ने बाष्पीकरण की जो गुप्त ऊष्मा है, गुप्त ऊष्मा के रूप में अतिरिक्त ऊष्मा उन्होंने अवशोषित कर लेता है, जिससे वह उसी तापमान पर पानी के कणों की अपेक्षा अधिक ऊष्मा होती है। उनमें क्या होती है? अधिक ऊष्मा होती है। अगला देखिए, गलनांक और क्वथनांक में अंतर। अब ये आपको बताया होगा, आपको बिल्कुल समझ गए। गलना मतलब क्या होता है? जिस ताप पर ठोस पिघलने लगे तो उसे गलनांक बोलते हैं, और जिस ताप पर द्रव क्या होने लगी, उबलने लगे, उसे क्वथनांक कहते हैं। ठोसों में क्या होता है? गलना होता है, और द्रवों में क्या होता है? द्रव में होता है क्वथनांक होता है। अब तीन ऊर्ध्वपातित जो पदार्थ उनके नाम बताइए। तो ऊर्ध्वपातन तो आप सभी समझते हैं, कौन कौन से? कपूर, नेफ्थलीन, इसे नौसादार कहते हैं, और अमोनियम क्लोराइड, ये क्या, ये भी क्या है? ऊर्ध्वपातित पदार्थ है। इस प्रकार से हमने जो अध्याय हमारा चैप्टर है उसे हमने कंप्लीट कर लिया। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसके बाद हम मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक में नए वीडियो के साथ अगली वीडियो में।